तो दोस्तों हम अपने बगीचे वाले खेंगे कोछट में आगये हैं और यहां पर जो है कि बहुत-डीठ सारी लोकी लगाई गई है और इस में जो है कि बहुत तेज धूप है दोस्तों साम हो जाता है लेकिन धूप नहीं जाता है घूप ऐसे ही रहता ही है तो चलिए यहां से हम देखकर लोकी को तोड़ लेते हैं तो इधर देखिए यह लोकी का छोटा छोटा बतिया है इधर देखिए तेन चाठो बतिया लिया है और यह लोकी देखिए तैयार हो गया है तो इससे हम जो है की काट लेते हैं इस लोकी को ये देखिए ये काफी नरम है और बहुत ही बढ़िया है और हम लोकी की जो भी रेश्पी बनाएंगे तो हमें इस तरह से नरम नरम लोकी की आओ सकता पर जो है कि है तो हम इसे ले लेते हैं और देखते हैं और भी लोकी एक देखिए यहाँ पर है लवकी जो है कि बहुत बढ़िया फलता है और बहुत ज़्यादा फलता है तो देखिए पास में ही हमें जो है कि दो लवकी मिल गए तो इसे भी हम ले लेते हैं लवकी नीचे फला रहता है तो इस तरह से जो है कि पत्ते हटा हटा कर हमें देखना पड़ता है क्योंकि ये पत्ते के नीचे जो है कि फुपा रहता है तो ये देखिए यहाँ पर लवकी है ये देखिए इसे हम तोड़ लेते हैं तो यह देखिए दोस्तों हम अपने खेतों से जरूरत की हिसाब से लौकी को ले लिए हैं अब चलिए इस लौकी को लेकर चलते हैं नल के पास इसे अच्छे से धूल कर साफ करते हैं इसके बाद इसे हम बनाएंगे खेतों से हम एकदम ताजी-ताजी हरी लौकी को तोड़ कर ले आए हैं अब हम इसे साफ पानी से अच्छी तरह धो लेते हैं अब हम इसे ले आए हैं अपने कीचन के पास आज मैं लौकी की बहुत ही बढ़िया और अच्छी रेश्पी आप लोगों के भी शेयर करने वाली दोस्तों लौकी हमारे सिहत के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है और हम लोगों को लौकी जरूर खाना चाहिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि लौकी खाना नहीं पसंद करते हैं अगर आप उन्हें कुछ अलग तरीके से बना के देंगे तो वो लोग जरूर खाएंगे और इस टाइम गर्मी बहुत ही ज़्यादा पड़े रही है और लोगी ठंड़ा होता है कहा जाता है तो हम लोग जो है कि लोगी इस टाइम बहुत ही ज़्यादा खा रहे हैं और इस रेश्पी को बनाने के लिए यहाँ पर हम कुछ जो है कि मेवा लिये हैं और यहाँ पर ह इसको कदुकस करने के बाद इसमें कुछ पानी होता है एश्ट्रा तो इसके पानी को हम जो है कि अच्छी तरह से निचोरेंगे अभी लौकी में जो भी इश्ट्रा पानी था इसे हम अच्छी तरह से निचोर दिये हैं अब चलिए इस रेश्पी को बनाना शुरू गरते हैं सबसे पहले हम चूले में आग जलाएंगे आग को जलाल दिये हैं अब चूले पर रखते हैं कढ़ाई और कढ़ाई को हलका सा पोश्ट देते हैं और इस कढ़ाई में डालेंगे देसी घी यहाँ पर हम पतंजली का देसी घी लिए हैं घी को अच्छी तरह से गरम होने देते हैं घी अच्छी तरह से गरम हो गया है अब हम इसमें डाल देते हैं कद्दुकस किया हुआ लौकी लौकी को डालने के बाद इसे धीमी धीमी आज पर पल्टे से चलाते हुए अच्छी तरह से भूनेंगे लौकी को हम कुछ देर तक ऐसे ही खूले हुए भूने हैं अब चलिए इसे नरम होने के लिए थाली से ढग देते हैं गहां में हां आरे अपिमें धिमी आज पर इसे दिनोह होने काफ摑 हैं और यहां पर देखिए दोतों हम जो मक्हाना लिए हैं इसे चोटे पीसमें कत कर लेते हैं तो और यह जो बड़ा वाला बदाम है इसे भी हम ब्रताइट हैं नरति post करके और अशली को शुरुम I और लौकी पक जाती है लेकिन फिर भी यह जो है कि कड़ा कड़ा ही रहता है देखने में तो यहां पर देखें दोस्तों यह करीब 80% के करीब जो है कि पका हुआ है अभी 20% बाकी है तो हम इसे जो है कि अब दूद में पकाएंगे तो यहां पर हम यह पैकेट वाला दूद ल दूद को डालने के बाद इसे हम पल्टे से बराबर चलाते रहेंगे नहीं तो यह तली में चिपक भी सकता है तो यहां पर देखें दोस्तों धीरे-धीरे दूद गाड़ी होने लगी है अब हम इसमें डाल देंगे चीनी यहां पर हम आधा किलो की करीब चीनी लिए हैं बनाने जा रही हूं तो आज मैं बनाने जा रही हूं दोस्तों लोकी की बर्फी जो की खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और यह बिल्कुल हलवाई जैसा बनाएंगे बहुत ही अच्छा लगता है खाने में तो यहां पर देखें दोस्तों यह अच्छे से जो है क यहें तो इसमें हम ठोड़ा सब 2 डाल रहे हैं यह ग्रीन कलर का है कोज़कीक तो में डाल रहे हूं आप कोई भी कलर ढाल सकते हैं और कलर कोई Golf कर सकते हैं मैं अच्छा करah लग Wyatt ढूर हो गई है यह लोकी की बर्फी तो यह देख किया यहां पर हम जो मेवाली हैं इस अगर दोस्तों आप लोकी का हलवा बनाना चाहते बिलकुल इसी तरह से जोए कि बनता है लोकी का हलवा भी अगर आप थोड़ा से इसे और बोन listen बन जाएगा तो लौक की बन जाएगा तो यह के दोस्तों अब देखने से मुह में पानी आ रहा है और बहुत ही अच्छा लगता को है कहाने भी ऑर यह देकर जो लौकी के दाने जो हम कदुकस किये थे थोड़े खड़े खड़े लग रहे थे लेकिन आप देखिए ये लवकी बिल्कुल अच्छी तरह से गल गया है और ये देखिए एकदम सूखा हो गया है तो चलिए अब जो है कि इसे हम एक थाले में निकालते हैं और उसी में इस बरफी को काट लगते हैं तो यहां पर देखिए जिस थाली में हम इस बरफी को जमाएंगे इसमें थोड़ा सा घी लगा रहे हैं ताकि ये छुटने में आसानी हो अच्छे से जो है कि अलग-अलग हो जाए छुट जाए और इस कढ़ाई को चूले से नीचे उतार देते हैं अब जिस था दाली में ट्रांस्फर कर लेते हैं तो यह देखिए दोस्तों कितना घठीघगां देखने में लग रहा है और इसे चारों तरब से फैला देते हैं और यह देखिए सभी जगाशनों की अग्दम बराबर है और इसे चम्यस से जो है की बराबर कर देते हैं ताकि सभी जगा मेडियम में हो जाए और उपर से ये काजू और ये बड़ा वाला बदाम रख देते हैं तो ये देखिए दोस्तों लौकी का बरफी हमारा जो है की ये बनने ही वाला है बस इसे कट करना है तो अभी ये गरम है अभी तुरंत तो नहीं कट हो पाएगा अभी मैं आप लोगों को 10 मिनिट के बाद जो है की काट कर दिखाती हूं तो ये देखिए अभी जो है की बनकर तयार हो गई बहुत ही बढ़िया बनी होई है और ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है आप लोग भी इस बार लोगी का बरफी बनाईए और अपना अनुभा मुझे कमेंट में बताईए कैसा लगा ये लोगी का बरफी आप लोगों को दोस्तों अगर हमारा व हन्यवाद दोस्तों बाई बाई